हलो फ्रेंड्स जैसा कि देखने में आ रहा है कि GST डेपार्टमेंट के द्वारा बहुत सारी नोटिसे इसू की जा रही हैं जिसमें उनके द्वारा पेनाल्टी पचास जार रुपे की लगाई जा रही है जैसा कि CGST एक्ट में अंडर सक्षन 125 में जनरल पेनाल्टी के बारे बताये गया है उसी से संबंदेत पेनाल्टी उनके द्वारा लगाई जा रही है तो आज हम लोग इसी बिसे पर डिसकस्षन करने वाले हैं कि यह जो जीस्टी डेपार्टमेंट के द्वारा लोटी से भेजी जा रही है इसमें जनरल पेनाल्टी लगनी चाहिए या नहीं लगनी चाहिए और लगनी चाहिए तो क्यूं इसका समाधान भूडेंगे कि अगर हमारे पास इसका नोटीस आया है तो उसका हमें क्या समाधान करना ह और हमें इसके सम्मंद में क्या-क्या चीजें पहले बताई जा चुकी हैं जिसके अनुसार डेपार्टमेंट को खाम करना चाहिए लेकिन उन चीजों को ध्यान में ना रखते हुए सीधे जनल पर नपनी लगाई जा रही है जो की गलत प्रतीत होती है तो आज हम लोग उसी क का discussion करेंगे देखते हैं कि हमारे द्वारा उसके लिए क्या solution उपलब्ध है उससे पहले एक छोटी सी request कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो prepare subscribe कर लें और bell icon अवस्प्रेस करें जिससे हमारे upload होने वाली वीडियो आपको जल्दी से जल्द of this act or any rules made there under for which no penalty is separately provided for in this act, shall be liable to a penalty which may extend to 25,000 rupees तो CGST act में बताया गया है कि 25,000 rupees की penalty लगाई जा सकती है अगर हम किसी rules का, एक उसी act का contravention करते हैं तो ये 25,000 rupees हो गई आपकी CGST की और 25,000 हो गई SGST की यानि total मिला करके 50,000 rupees की penalty लगा ही जा रही है अब हम देखते हैं जो notices आ रही हैं ज्यादा तर वो notices हैं आपकी non-filer से सम्बंदे जिनोंने अपना GSTR 3 भी time से file नहीं किया है उन लोगों को वो notices आ रही है तो जैसा कि आपको पहले भी बताया जा चुका है और मालूम भी है कि जब हम non-filer में आते हैं हमने GSTR 3 भी अपना time से file नहीं किया हुआ होता है उसके लिए एक SOP जारी किया गया है जिसमें ये सारी चीज़ें बताई गई हैं कि हमारे उपस किस तरह से इसको implement करना चाहिए तो आएए देखते हैं वो SOP को कि जिसमें ये पूरा प्रोसीजर बताये गया है Standard Operating Procedure to be followed in case of non-filer of returns तो इसमें इनों नहीं बताया तो इसमें इन्होंने पूरे डाउट्स किलियर करें हैं पर पूरा प्रोसीजर बताया है कि सक्शन 39 और सक्शन 44 और सक्शन 45 के अंतरगर किस तरह से हमें काम करना है तो इसमें आगे देखते हैं The matter has been examined in order to clarify the issue and to ensure informality in the implementation of the provision of the law across field formation The board in exercise of its powers confirmed by section 168 subsection 1 of the CGST Act Hereby issues the following clarification and guidelines अब देखें आपको clear cut यहां पर guidelines बताई गई हैं यह point 3 से आपको सारी चीज़ें clear हो जाएंगी क्या है Section 46 of the CGST Act wrapped with Rule 68 of the Central Courts and Service Tax Rules 2017 Here in order referred to as the CGST Rules requires issuance of a notice in form GSTR 3A यहनि जो notice हमें issue की जाएगी वो form GSTR 3A में होगी to a registered person who fails to furnish return under section 39 or section 44 or section 45 Here in order referred to as the defaulter requiring him to furnish such return within 15 days अब आपको यहां से इसको clear cut समझ लेना है कि Section 46 of the CGST Act read with Rule 68 of the Central Courts and Service Tax Rules 2017 यहां से इन्होंने पूरी चीज़ें clear कर देंगी आपको सबसे पहले जो notice issue किया जाएगा वो form GSTR 3A में होगा और जो section 39, section 44 और section 45 के अनुसार काम नहीं करेगा यानि return file नहीं करेगा उसे कहा जाएगा डिफाल्टर और उसको यह notice यह form GSTR 3A में जो notice issue होगा वो मिलने के 15 दिन के अंदर अपना return file कर देना है अगर वो 15 दिन के अंदर अपना return file कर देता है तो क्या होगा further section 62 provides for assessment of non-failers of return of registered person who fails to furnish return under section 39 और section 45 even after service of notice under section 46 firm GSTR 3A provides as under तो यहां पर इन्होंने clear आपको कर दिया कि अगर आपके पास GSTR 3A में notice आ गया है तो आप 15 दिन के अंदर अगर अपना return file कर देते हैं तो आपको यह सुविधा मिल जाएगी क्या notice to return default under section 46 for not filing return तो यह तो होगे आपकी notice और notice के बाद आपको यह सुविधा मिलने वाली है कि आप 15 दिन के अंदर file कर दिये being a registered tax payer you are required to furnish return for the supplies made or received and to discharge the recent tax liability for the aforesaid tax period by due date it has been noticed that you have not filed the set return till date you are therefore requested to furnish the set return within 15 days failing with the tax liability may be assert under 62 तो अंडर section 62 में आपकी liability fix कर दी जाएगी लिहाजा आप सबसे पहले notice मिलता है farm GSTR 3A में तो आप 15 दिन के अंदर अपना return file कर दिये based on the relevant materials available with this office please note that in addition of tax to assess you will also be liable to pay interest and penalty as per provision of the act अब 15 दिन के अंदर अगर आपने अपना return file नहीं किया तो अंडर section 62 वो आप उसके पास जो भी material available है उसके office में उसके आधार पर वो assess कर लेगा और assess करने के बाद आपके उपर tax, interest, penalty, सारा कुछ liable होगा impose किया जाएगा please note that no further communication be issued for assessing the liability यानि इसके बाद उसको कोई communication की जुरूवत भी नहीं है पहले आपको 3A में notice देगा notice का reply आप नहीं करते या return file नहीं करते तो आपको further notice देनी की जुरूवत नहीं under 62 आपको assessment कर देगा अब देखते हैं कि आगे क्या कह रहा है the notice shall be deemed to have been withdrawn बहुत ही important चीज है the notice shall be deemed to have been withdrawn in case the return referred above is filed by you before issue of the assessment order अब इन्होंने एक बात और आपको relief दे दी कि अगर आप अपना return file कर देते हैं कब तक assessment order होने के पहले before issue of assessment order assessment order issue होने के पहले भी अगर आप अपना return file कर देते हैं तो ये notice क्या होगी withdrawn समझी जाएगी यानि कि एक facility आपके पास ये भी है कि 15 दिन नहीं तो assessment order के पहले तो जरूर ही कर ले no separate notice is required to be issued for best judgment assessment order section 62 and in case of failure to file written within 15 days of response from GSTR 3A the best judgment assessment from ASMT 13 can be issued without any further communication तो यहाँ पर बार बार ये कह रहे हैं कि आपको बार बार notice नहीं दी जाएगी आपको जो notice दी गई उसके अनुसार आप अपना return file कर दीजे और आपकी notice जो है वो बिड़ा हो जाएगी अब यहाँ पर इन्हों ने उसके आगे की चीजें बताई हैं यह करेंगे और इसके बावजूद भी अगर आप इस पर ध्यान नहीं देते हैं तो आपके लिए form GSTR 3A बिलकुल लेडी रखा है क्या मतलब 5 days after the due date of furnishing the return a notice in form GSTR 3A under section 46 of the CGS Act read with rule 68 of the CGST rules cell be issued electronically to such registered person who fails to furnish return under section 39 requiring him to furnish such return within 15 days अब यहां पर आप देखें यहां पर system generated notice की बात हो रही है कि अगर आपने 5 दिन तक due date के बाद 5 दिन तक अपना return फाइल नहीं किया तो system generated a form GSTR 3A issue हो जाएगा और फिर आपके पास वो 15 दिन का समय बचेगा यानि 15 days की जो notice होगी उसके आधार पर आपको इसको करना ही करना पड़ेगा In case the set return is still not filed by the defalter within 15 days of the set notice the proper officer may process to assess the tax liability of the set person under section 62 of the CGST Act to the best of his judgment taking into account all अब यहाँ पर फिर से वही चीजायलो ने repeat करी है कि यह वो साफ से वोग करेंगे the relevant material which is available and which he has gathered and would issue order under 100 of the CGST rules in form GST ASMT 13 the proper officer would then be required to upload the summary thereof in form GST DRC 07 यानि वो form GST ASMT 13 जारी करेगा उसके बाद form GST DRC 07 में भी करेगा तो यह आपके पास चीजें है इसके साथ साथ आपको यह भी ध्यान में रखना है कि इसके आगे की कारवाई क्या है for the purpose of assessment of tax liability under section 62 of the CGST Act the proper officer may take into account the details of outward supplies available in the statement furnished under section 37 from GSTR 1 यानि अभी जो उन्होंने ऊपर बात कही थी कि जो हमारे पास material available होगा या जो हमारी जानकारी में आएगा जो चीजे आफिस में उपलब्द होंगी उनके आधार पर तो यहां पर इन्होंने खिलिया करा इसको कि section 37 में जो आफ फार्म GSTR 1 फाइल करते हैं उसके आधार पर क्या है details of supplies आपको पॉप्लेटेट इन फार्म GSTR 2A और GSTR 2A में जो इन्फार्मेशन आती है एवलेबिल फ्राम E-Way बिल्स और एनी अधर इन्फार्मेशन एवलेबिल फ्राम एनी अधर सोर्सेज इंक्लूडिंग फ्राम इंस्प्रेक्शन अंडर सक्शन 71 तो यह बता दिया कहा कहा से वो इन्फार्मेशन कलेक्ट कर लेंगे यानी आपको GSTR 1 हो गया 2A हो गया और भी E-Way बिल हो गया और भी जहां से भी मिल सकती है इन केज देफाल्टर फ्रामेशन एवलेबिल इटर्म विधिन 30 देज अब थे सर्विस आप असेस्मेंट और इन फार्म GST की रिलीव भी आपको दी जा रही है इसको बहुत ध्यान से आपको देखने की जरूरत है कि यह क्या कह रहा है कि अगर आपने एक वाइलेब इटर्म तर तीज दिन के अंदर दाखिल कर दिया कबसे इन एक केस्ट इफाल्टर वर वरीडर वाइले रही डिलीव रिलीव अविं थिरूर्ण धर्म GST S.M. T. 13 the set assessment order shall be deemed to have been withdrawn in terms of provision of subsection two of section 62 of the CGST act however if the set return remains unfurnished within the statory period of 30 days from issuance of order in form A S.M. T. 13 तो यहां पर उन्होंने फिर आपको रिलीफ दिया कि अगर आपको SMT 13 जारी हो जाता है उसके 30 दिन के अंदर भी आप अपना रिटन फाइल कर देते हैं तो भी आपको यह रिलीफ मिल जाएगा कि आपके फिर कौन सी आपके पूबर कारवाही रह जाएगी इफ दसे अटर रिमेंस अन फॉर्नेश्ट बिदिन दे स्ट रिपीड अगर 30 देज के अंदर SMT 13 के बाद भी नहीं करते हैं तो फिर आपको प्राब्लम हो जाएगी सेक्शन 78 और सेक्शन 79 के आधार पर वो प्रोसीडिंग्स को इनिसियेट कर दे रहा है तो अब यहां पर देख लेते हैं एब आप जनरल गाइड लाइन में भी फालोट बाइद प्रॉफियर ऑफिसर इंकेस अब नान फॉर्नेश्टिंग अविटर्निंट डिजर्विंग केस बेस उसको ऐसा लगता है कि revenue का last हो सकता है कहीं से कोई ऐसी दिखकर उसको दिखाई देती है तो अब यह मेरा क्याल है आपको सारी चीज़े clear हो गई होगी कि आपको इस को ध्यान में रख करके चलना है यानि कि आपको इस SOP को ध्यान में रखना है और इसी के आधार पर मेरी ग कि अमें भी इसी प्रोटी सीडिंग को फालो करना चाहिए और इसी के आधार पर अपना रिप्लाई सब्मिट करते रहना चाहिए इस जो समय इसमें दिया गया उसको जुरूर से जुरूर हमें ध्यान में रखना चाहिए जिससे हम इसका लाव ले सके हैं तन्यमाद